नमस्कार, मैं डॉक्टर विपिन Bansal, vastu consultant. मैं अपनी इस सीरीज़ में जो मैंने ये सीरीज़ ली है वो है हेल्थ। हर व्यक्ति अपनी हेल्थ को लेकर बहुत ज़्यादा कॉन्शियस रहता है। आपके यहाँ हेल्थ से संबंधित दिक्कत आ रही है तो Vastushastra के अनुसार ऐसा क्या कारण बनता है? आप मेडिसिन तो ले रहे हैं, दवाइयाँ तो ले रहे हैं, लेकिन आपको रिलीफ नहीं मिल रहा, ऐसा क्यों होता है, क्या कारण बनता है? आज मैं आपको इसके बारे में बताना चाहूँगा। जब भी घर के नॉर्थ ईस्ट कोने में, ईशान कोने में किचन बन जाती है तो उस घर के अंदर हेल्थ से संबंधित दिक्कत आने के कारण बनते हैं, क्योंकि ईशान कोण नॉर्थ ईस्ट जोन जल तत्व का, सॉफ्ट अर्थ का स्थान है और यहाँ पर किचन आने से यहाँ पर अग्नि तत्व आ जाता है और जब भी ईशान कोने में अग्नि तत्व आता है, गर्मी आती है, तो उस घर के अंदर स्वास्थ्य से संबंधित दिक्कत आनी शुरू हो जाती है। तो इसलिए मैं आपको कहना चाहूँगा कि आपके यहाँ इस तरह की दिक्कत आ रही है तो आप अपनी किचन को यहाँ से हटाकर साउथ ईस्ट में या साउथ सेंटर से साउथ ईस्ट की ओर या ईस्ट सेंटर से साउथ ईस्ट की ओर, इन तीन दिशाओं में अपने किचन को ले जाएंगे तो मेरा अपना ये मानना है कि आपके यहाँ हेल्थ से संबंधित जो दिक्कत आ रही है वो दिक्कत धीरे-धीरे करके दूर हो जाएगी, आपकी हेल्थ अच्छी होती चली जाएगी। आप फ्लैट के अंदर रहते हैं और आप अपनी किचन को नहीं बदल सकते, और कई बार ऐसा होता है कि आदमी घर के अंदर भी रहता है, वो अपनी किचन को नहीं बदल पाता, तो ऐसी स्टेज में आपने करना क्या है? छोटे से उपाय, कितने? तीन उपाय करने हैं। तीन उपाय कौन-कौन से? जब आपकी किचन नॉर्थ ईस्ट के भाग में बनी हुई है तो उसके नॉर्थ के भाग में या ईस्ट के भाग में कोई खिड़की ज़रूर होगी, आप उन खिड़की को हर रोज़ खोलना शुरू करें। दूसरा काम क्या करना है आपने, वहाँ पर एक एग्जॉस्ट फैन की व्यवस्था करें। एग्जॉस्ट फैन का इस्तेमाल आपने रूटीन में करना है। जैसे ही गैस ऑन करें तो आपका एग्जॉस्ट फैन भी ऑन होना चाहिए, यानी जो किचन के अंदर गर्मी बन रही है वो गर्मी आपके साथ ही साथ बाहर निकल जानी चाहिए। तीसरा काम आपने क्या करना है, यदि पॉसिबल हो तो आप अपनी किचन के अंदर एक एसी जरूर लगाएं और एसी का इस्तेमाल जरूर करें। लेकिन ध्यान रखना है, एसी तो आपने किचन के अंदर लगा दिया, लेकिन उसका आउटडोर आपने वहीं नॉर्थ ईस्ट में बाहर के भाग में लगा दिया। आपको जो एसी से बेनिफिट मिलना चाहिए था, जो इस एरिया को ठंडा करता है, वो आपको बेनिफिट नहीं मिलेगा, क्योंकि आपने नॉर्थ ईस्ट में एसी का आउटडोर लगा दिया। उसके कारण जितना एसी चलेगा उतनी ही आउटडोर गर्मी बाहर फेंकेगा और वो उस गर्मी के कारण भी हेल्थ इश्यूज बने रहेंगे। तो इसलिए मेरा कहने का भाव ये है कि आप अपने किचन के अंदर एसी लगाएं तो एसी का आउटडोर आप अपने घर के SOUTH-EAST जोन में लेकर जाएं और उसकी गर्म हवा ईस्ट की ओर या साउथ की ओर निकले। तो ऐसा करने से मेरा अपना ये मानना है कि आपके यहाँ जो हेल्थ से संबंधित दिक्कत आ रही है उसमें आपको रिलीफ जरूर मिलेगा। बहुत ज़्यादा परेशान है, बार-बार घर के अंदर ऑपरेशन हो रहे हैं, तो मैं आपको कहूँगा कि दुखी सुखी होकर आप अपनी किचन को यहाँ से हटाकर SOUTH-EAST कॉर्नर में लेकर जाएं। यदि आप पूरी किचन नहीं ले जा सकते तो मैं आपको कहूँगा कि आप अपने घर के चूल्हे को SOUTH-EAST जोन में ले जाकर रख दें। चाहे आपका बेडरूम है वहाँ पर, चाहे आपका अपना ड्राइंग रूम है, चाहे लिविंग एरिया है, तो आप अपने चूल्हे को वहाँ से उठाकर साउथ ईस्ट में रखेंगे और ईस्ट की ओर फेस करके खाना बनाएंगे। तो मेरा अपना ये मानना है और मेरी अपनी प्रैक्टिस ये कहती है कि आप तीन महीने के अंदर ज़मीन आसमान का बदलाव जरूर पाएंगे। क्या काम करने से? चूल्हे को नॉर्थ ईस्ट से हटाकर साउथ ईस्ट में रखने से और ईस्ट की ओर, पूर्व की ओर फेस करके खाना बनाने से। वहाँ पर आप अपनी एक टेबल लगाएं या स्लैब डालें या नीचे फर्श के ऊपर चूल्हा रखकर खाना बनाएं। वो आपने सोचना है कि आप वहाँ पर चूल्हे को, गैस को किस प्रकार से रखेंगे। ऐसा करने से आपको रिजल्ट बेहतर जरूर मिलेंगे। कई बार ऐसी भी स्टेज आ जाती है कि व्यक्ति ये सोचता है कि हमारे यहाँ गेस्ट बहुत ज़्यादा आते हैं तो कैसा लगेगा कि हम चाय वहाँ बना रहे हैं और रसोई हमारी यहाँ पर है। तो आप एक काम कर सकते हैं, एक चूल्हा आप एक्स्ट्रा लाकर वो साउथ ईस्ट में रखें और उसको अपने घर में खाना बनाने के लिए यूज़ करें। अगर अपने घर के अंदर एक कप चाय भी बनेगी तो वो सारी चाय वहाँ पर बनेगी। बाई चांस कोई गेस्ट आया हुआ है और उसमें आपकी अपनी मजबूरी है तो आप नॉर्थ ईस्ट में चाय बना सकते हैं, लेकिन वहाँ पर खाना बिल्कुल भी नहीं बनाना है। वो भी चाय जो बनानी है सिर्फ गेस्ट के लिए बनानी है, ताकि वहाँ से चाय बन के वो गेस्ट के आगे सर्व हो जाए। तो अगर आपके यहाँ ऐसी कोई दिक्कत नहीं है तो साउथ ईस्ट में रखे हुए चूल्हे पर चाय बनाकर उसी चाय को आप अपने गेस्ट को भी देंगे तो उससे भी आपको बेनिफिट जरूर मिलेगा। क्योंकि साउथ ईस्ट जोन अग्नि तत्व का स्थान है और यहाँ पर जितनी अग्नि जलती है वो हमेशा ही दो चीज़ों में सबसे ज़्यादा फायदेमंद होती है। सबसे पहले तो हेल्थ को लेकर, सेकंड वेल्थ को लेकर। जिस व्यक्ति के यहाँ लगातार पैसा नहीं आता, जिसकी किचन साउथ ईस्ट में आ जाती है, साउथ ईस्ट में चूल्हा जलना शुरू हो जाता है, उसके यहाँ लगातार पैसे आने के साधन बन जाते हैं। तो मैंने जो बात आपको कही है किचन के बारे में, आपके यहाँ हेल्थ से संबंधित दिक्कत है तो आप अपनी किचन को नॉर्थ ईस्ट से हटाकर साउथ ईस्ट जोन में जरूर लेकर जाएं। नहीं ले जा सकते तो आप एग्जॉस्ट फैन का इस्तेमाल मैक्सिमम करें। इसी के साथ पॉसिबल है तो चूल्हे को साउथ ईस्ट जोन में ले जाएं, किचन का काम सारा किचन के अंदर करते रहें। एक कप चाय बनेगी तो वो भी वहाँ पर बनेगी और खाना बनेगा तो वो भी वहाँ पर बनेगा। आप तीन महीने करके देखिए, तीन महीने में आपको बहुत बढ़िया रिजल्ट जरूर मिलेंगे। कई बार आदमी ये सोचता है नहीं जी हम अपनी किचन को कैसे एडजस्ट करेंगे। आज आप अपनी किचन को रेनोवेट कर रहे हैं, आपकी किचन के अंदर काम चल रहा है, तब भी तो आप अपने सामान को उठाकर कुछ समय के लिए दूसरी जगह रखते हैं। यही मान लीजिए कि आपकी किचन के अंदर रेनोवेशन हो रही है, आपकी किचन नई तरीके से तैयार हो रही है, तो दो महीने तीन महीने आप अपने चूल्हे को यहाँ से उठाकर साउथ ईस्ट में रखें।
ऐसा करने से रिजल्ट आपको बेहतर ज़रूर मिलेंगे, आप करके देखिए। ये मेरा अपना अनुभव कहता है कि आप खुशहाल हो जाएंगे। मैं हमेशा ही अपनी हर एक वीडियो में आपको एक से एक बढ़िया जानकारी देने की कोशिश करता हूं और मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी तो मेरी इस वीडियो को लाइक भी करें और मेरी इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के फेसबुक ग्रुप पर और व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और मेरे चैनल पर लगातार वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली जितनी भी नई वीडियो है उनकी नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। आप अपनी किसी भी साइट के प्रति हमसे ऑनलाइन सलाह लेना चाहते हैं तो आप हमसे ऑनलाइन सलाह भी ले सकते हैं और आप अपनी किसी भी साइट का मैप बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ से Vastushastra के अनुसार मैप भी बनवा सकते हैं। और आप अपने यहाँ पर हमें साइट विजिट के लिए इनवाइट करना चाहते हैं तो साइट विजिट के लिए भी इनवाइट कर सकते हैं। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।